नमस्कार दोस्तों, सृजन सिविल सर्विसेज के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे रूस यूक्रेन युद्ध एवं उससे संबंधित विवाद की। जैसा कि आज के समाचार चैनलों पे आपने देखा होगा कि रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया, तो हम इसके सभी सिनारियों को समझेंगे कि इनके बीच प्रकरण क्या है और जिन बिंदुओं के तहत हम इस पूरे टॉपिक पे डिस्कस करेंगे उन बिंदुओं को आप देखिए, मैंने यहाँ पर लिख लिया है। और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों कि मेरे पैर में थोड़ी समस्या है, इसलिए मैं ऑन द बोर्ड आके नहीं पढ़ा पा रहा हूँ। तो फ़िलहाल इस लेक्चर को या इसके बाद हो सकता है कोई एक दो और टॉपिक हो जिसे हम इसी तरह से पेपर पे समझने का प्रयास करेंगे, और उसके बाद जब पैर ठीक हो जाएगा या फिर मैं बोर्ड पे पढ़ाने में सक्षम हो जाऊंगा तो निश्चित रूप से आगे के टॉपिक हम लेकर चलेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं कि ये जो मैटर है ये मुख्य रूप से सभी परीक्षाओं में तो है, लेकिन इसका PCS या आईएएस के Mains में भी काफ़ी उपयोग है। तो इस चैप्टर में जिन टॉपिक्स का प्रयोग किया गया या जो टॉपिक्स इस पूरे चैप्टर को कवर करेंगे वो मुख्य रूप से आपकी वर्ल्ड ज्योग्राफी होगी या विश्व भूगोल, इसके साथ ही कुछ विश्व इतिहास की बात होगी, इसके साथ ही इंटरनेशनल रिलेशन अर्थात जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध विभिन्न देशों के होते हैं वो, और अंत में इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन या जो वैश्विक संस्थाएं हैं हम उनकी बात करेंगे। कहने का तात्पर्य यह है कि इस टॉपिक को समझने के लिए इन चारों बिंदुओं के तहत इसे डिटेल में हम समझ सकते हैं। अब इसके तहत हमारा जो एक प्रक्रिया होगी वो सबसे पहले हम इस युद्ध में वर्तमान प्रकरण की बात करेंगे, जिससे संबंधित चीज़ें मैंने देखिए यहाँ पर लिख ली हैं। इसके बाद हम इसे और बेहतर तरीके से समझने के लिए इसके भौगोलिक स्थिति को समझेंगे। तत्पश्चात हम देखेंगे कि इस पूरे प्रकरण में जो पक्ष उभर के आ रहे हैं, जो जो इसके संबंधित पक्ष है वो कौन-कौन से हैं। तत्पश्चात हम आगे बढ़ेंगे और ये समझने का प्रयास करेंगे कि ऐसी स्थितियां आखिर क्यों उत्पन्न हुई, इनके पीछे इनके इनकी ऐतिहासिकता क्या थी या वह ऐसी क्या परिस्थितियां थी पिछले समय में कि ये स्थिति आज उत्पन्न हुई। और इसके साथ ही हम शीत युद्ध, नाटो, इन सब की बात करेंगे। नाटो आजकल बहुत चर्चा में है, आप देख रहे होंगे, तो उस पर भी हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम रूस व यूक्रेन के विभिन्न क्षेत्रों की बात करेंगे। ये रूस व यूक्रेन के विभिन्न क्षेत्र में हम डिटेल में बात करेंगे कि रूस यूक्रेन के आसपास के देश कौन से हैं, कोई जल क्षेत्र है तो वो कौन सा है। इसके बाद हम बात करेंगे विवाद का कारण क्या है। तत्पश्चात विवाद के संदर्भ में हम विभिन्न पक्षों की बात करेंगे, जिसमें रूस भी होगा, यूक्रेन व नाटो भी होगा, यूरोपीय संघ भी होगा, संयुक्त राज्य अमेरिका, और अंत में भारत की भी स्थिति होगी कि वह क्या नीति इस समय रखता है। तो कहने का मतलब है कि इन सब बिंदुओं के अंतर्गत आज हम इस रूस यूक्रेन के संकट को, जो वर्तमान में दुनिया विश्व युद्ध के कगार पे जाके खड़ी है, उससे संबंधित सभी बिंदुओं को हम समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं वर्तमान प्रकरण की। तो वर्तमान प्रकरण में जो घटनाएं घटी हैं, रूस ने अपने सुरक्षा हितों का हवाला देते हुए अपने से ही अलग हुए एक अन्य देश यूक्रेन पर आक्रमण कर दिया। कहने का तात्पर्य है कि यूक्रेन पहले रूस का भाग था, परंतु वर्तमान में वह अलग हो गया है और इसी पर रूस ने हमला किया हुआ है। यह आक्रमण पूरी रणनीति के साथ रूस द्वारा आगे बढ़ाया गया, जिसमें रूस द्वारा मिसाइल, टैंक व बमवर्षक विमानों का ज़बरदस्त तरीके से प्रयोग किया गया। यूरोपीय यूनियन व नाटो के कई देशों द्वारा यूक्रेन यूक्रेन का समर्थन करने व रूस को दुष्परिणाम भुगतने की चेतावनी देने के कारण विश्व के समक्ष तीसरे विश्व युद्ध का खतरा मंडराने लगा। तो इन चीज़ों को आप बेहतर तरीके से अब समझ गए होंगे, क्योंकि भारतीय समाचार चैनलों में भी वर्तमान में इसी प्रक्रिया पे चीज़ों को समझाया जा रहा है। तो आइए देखते हैं दोनों पक्षों की भौगोलिक स्थिति की बात करते हैं कि सबसे, क्योंकि इस पूरे मैटर को समझने के लिए हमें सबसे पहले यह समझना होगा कि उनकी भौगोलिक स्थिति क्या है, अर्थात रूस व जो आपका यूक्रेन है उनकी सीमा कहाँ से एक दूसरे को प्रभावित करती है। तो इन विवादों को समझने में हमें काफ़ी आसानी होगी। तो ये आप मैप देख रहे हैं, मैंने एक मैप बनाया हुआ है। इस मैप में ये आपका जल क्षेत्र है, ये मैंने डॉट लाइन से कर दिया है, और ये पूरा जो है ये मेन आपका कंट्रीज़ है। इसमें जो मैंने ये डार्क में आपने राउंड में देख रहे हैं, इसको मैंने डार्क में बनाया है, और आपका ये मेन आप देखा जाए तो यूक्रेन क्षेत्र है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ समझने के लिए यूक्रेन, ठीक है। इस यूक्रेन के बाद जो एक प्रमुख है वो इस समय रूस की बात चल रही है। रूस जो कि यूएसएसआर से अलग हुआ एक अन्य देश है। अब इसके आसपास देश की बात करें तो ये आपका है बेलारूस, ये भी आपका रूस से अलग हुआ है। तात्पर्य यह है कि रूस से बेलारूस भी अलग हुआ है, रूस से यूक्रेन भी अलग हुआ है, और रूस से ही अलग होने वाला एक देश यहाँ पर है माल्डोव। इसके साथ ही कुछ अन्य भी देश हैं जो यूक्रेन के साथ सीमा साझा करते हैं। वो हो गया पोलैंड। पोलैंड का वर्तमान में महत्व ज़्यादा हो गया क्योंकि भारतीय जो भी प्रवासी यहाँ पर रहते हैं उन्हें पोलैंड के रास्ते ही निकालने की बात चल रही है। स्लोवाकिया एक अन्य देश है, याद रखिएगा। स्लोवेनिया एक दूसरा देश है। हंगरी, रोमानिया, ये ऐसे देश हैं जो यूक्रेन के आसपास के देश हैं। और यहाँ पर यूक्रेन और रूस की बात होगी। ये दो आप क्षेत्र देख रहे हैं, इसमें जो आपका ये क्षेत्र है ये क्रीमिया, ये भी वर्तमान में चर्चा में है क्रीमिया, तो इस पे भी हम डिस्कस कर लेंगे। और ये दो अन्य क्षेत्र हैं लुहांस्क और डोनेत्स्क, जो कि यूक्रेन में थे, लेकिन रूस ने इन दोनों ही क्षेत्रों को स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में घोषित कर दिया और इसी संदर्भ में युद्ध वर्तमान में जारी है। अब यहाँ जल क्षेत्र की बात करते हैं तो ये आप ध्यान दें डॉट लाइन से, ये आपका है काला सागर, जिसे ब्लैक सी भी कहते हैं, और इसके साथ ही ये आपका है एजोव सागर, एजोव सागर, ठीक है, ये एजोव सागर है, आप देख रहे हैं ये पतला सा यहाँ जुड़ा हुआ है, यहाँ पर कर्च जलसंधि है और ये काला सागर है। काला सागर में ही एक प्रायद्वीप निकला हुआ है क्रीमिया, जो कि कभी यूक्रेन का भाग था, परंतु वर्तमान में रूस ने इस पर अधिकार कर लिया है। प्रायद्वीप का तात्पर्य तीन तरह से जो जल से घिरा हो, तो एक भाग एक तरफ ये, एक दिशा ये और एक दिशा ये, तीन तरफ क्रीमिया। तो ये पूरा भौगोलिक स्थिति हमने समझा कि यूक्रेन और रूस की स्थिति क्या है, उसके आसपास कौन से सागरी क्षेत्र लगते हैं और यूक्रेन का कौन सा क्षेत्र है जो वर्तमान में विवाद का कारण है, क्रीमिया, लुहांस्क और डोनेत्स्क। यूक्रेन के आसपास के भी कुछ देश हैं। इसके साथ हमने बात की कि रूस से अलग हुए देश जो यूक्रेन के पास हैं वो माल्डोव, बेलारूस हैं। तो अब हम इसके आगे के बिंदु पे प्रकाश डालते हैं। तो ये आपके सामने मैंने देखिए ये विवाद से संबंधित पक्ष की बात की। ये तो देखिए ये जो पूरा विवाद चल रहा है, आपने समाचार पत्रों में देखा भी होगा, उसमें एक तो यूक्रेन है और एक रशिया है। रशिया जो है ये यूक्रेन पे हमला किया है यूक्रेन के क्षेत्र को लेकर, और नाटो जो है वो एक प्रमुख भूमिका निभा रहा है इन दोनों की विवाद के कारण के रूप में। अब यूक्रेन की बात करें तो यूक्रेन में तीन क्षेत्र हैं, एक पश्चिमी यूक्रेन, एक क्रीमिया प्रायद्वीप, इस पे हमने चर्चा की, और एक पूर्वी क्षेत्र लुहांस्क और डोनेत्स्क, जिसे रूस ने नए देश के रूप में मान्यता दी। तो इन दोनों के अलावा जो बचा हुआ यूक्रेन का क्षेत्र वह पश्चिमी यूक्रेन कहलाता है और वही जो है नाटो का पक्षधर है। तो विवाद से संबंधित पक्षों में नाटो, यूक्रेन और रूस की बात हो गई। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि वर्तमान घटनाक्रम की ऐतिहासिकता क्या रही है। कहने का तात्पर्य है कि जो वर्तमान में घटना घट रही है कहीं न कहीं उसकी पाठकता पहले लिखी जा चुकी थी, तो उन्हीं बिंदुओं पे हम चर्चा कर रहे हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं यूएस यू सोवियत संघ का विभाजन की पाठ्यता या Second World War.
कहने का तात्पर्य है कि दोस्तों यूएसएसआर जो है उसका विभाजन हुआ और उससे संबंधित देशों की बात हो रही है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि जो यूएसएसआर का प्रथम विभाजन हुआ था वो प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात, उसी समय रूसी क्रांति भी 1917 की बात हम कर रहे हैं, उस समय हुई थी, तो उसी समय हुआ था। तो उस समय तीन देश अलग हुए, आप इस मैप में यहाँ पर देख सकते हैं। इसका आपका नाम है एस्टोनिया, एस्टोनिया, दूसरा यहाँ पर है लटाविया और तीसरा है लिथुआनिया। ये तीनों बाल्टिक सागर के तट पे हैं, इसीलिए इन तीनों को बाल्टिक सागर तट कहते हैं। इसके साथ ही एक यूक्रेन यहाँ पर है, अभी पहले हमने इस पे बात कर ली है, ध्यान रखिएगा। 1917 में जब रूस की क्रांति हुई या सोवियत संघ की क्रांति हुई और उसी समय वर्ल्ड वॉर भी चल रहा था, तो उस समय ये सब देश इससे अलग हो गए। परंतु बाद में चलकर 1921 के आसपास ये सभी देश इसमें फिर सम्मिलित हो गए और 1921 से आप ये जो बॉर्डर लाइन देख रहे होंगे, मैं पेन से आपको एक हिंट दे दे रहा हूँ, ये सभी जो आपके हैं ये सभी मिल के जो है सोवियत संघ के रूप में संगठित हो गए। और ये संगठित हुए कब तक? 1991 तक। कहने का तात्पर्य यह है कि इनका विभाजन 1917 या वर्ल्ड वॉर 1919 के आसपास हुआ और तत्पश्चात 1921 में फिर सब एक हो गए और 1991 के अंदर बीच में जो है ये यूएसएसआर के रूप में जो है सोवियत संघ के रूप में एक बड़ा क्षेत्र के रूप में मान्यता थी। परंतु 1991 में जब Cold War का समापन हुआ रूस और अमेरिका के बीच में, तो उसका समापन यूएसएसआर के विघटन से हुआ। इसमें यूएसएसआर जो है वो कुल 15 देशों में विघटित हो गया। वो कौन से देश थे? यहाँ पर एस्टोनिया, लटाविया और लिथुआनिया बाल्टिक्स के रूप में विकसित हुआ, विघटित हुआ। और यहाँ पर एक देश है बेलारूस, ये भी विघटित हुआ रूस से। एक अलग हुआ यूक्रेन और एक यहाँ पर देश अलग हुआ माल्डोव। माल्डोव 1 2 3 4 5 6 देश यहाँ हो गए। अब यहाँ पर देखिए इन्हें काकेशस देश कहते हैं। इसमें आपका एक है जॉर्जिया, जॉर्जिया, दूसरा आपका यहाँ पर देश है अर्मीनिया, अर्मीनिया, और यहाँ पर एक आपका है अजरबैजान, अजरबैजान, अजरबैजान। अभी इन देशों के बीच भी कुछ डिस्प्यूट थे, अभी एक वर्ष के अंदर आपने इन घटनाओं को पढ़ा होगा। और जॉर्जिया भी कभी विवाद में रहा, चेचन्या विद्रोहियों के रूप में ये प्रसिद्ध है। अब यहाँ आप देखिए कैस्पियन सागर है, तो कैस्पियन सागर के दाहिने तरफ देखा जाए तो यूएसएसआर से अलग हुए कुछ और भी देश हैं। इसमें एक है कजाकिस्तान, कजाकिस्तान, और यहाँ पर एक आपका है किर्गिस्तान, किर्गिस्तान, और ये इसी तरह एक है तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, और तुर्कमेनिस्तान और कजाकिस्तान के बीच यहाँ पर एक देश है उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान। तो ये यूएसएसआर के विघटन की बात हो गई कि सोवियत संघ का किस तरह विघटन हुआ। अब आप यहाँ देख सकते हैं तीन यहाँ पर देश है, पांच यहाँ पर देश है। इनको सेंट्रल एशियन कंट्रीज बोलते हैं। सेंट्रल एशिया इसको काकेशस बोलते हैं और इसको बाल्टिक सागर के देश बोलते हैं, बाल्टिक कंट्रीज बोलते हैं। और बेलारूस यूक्रेन हो गया। तो आपका पाँच तीन आठ तीन ग्यारह बारह तेरह चौदह और एक देश जो बचा हुआ भाग हो गया वो हो गया रशिया या फिर रूस। ठीक है, तो ये हमने बात की यूएसएसआर का विभाजन। अब हम ये देखते हैं जो इस पूरे घटनाक्रम की पाठकता है वो वास्तव में यूएसएसआर के विभाजन से ही स्टार्ट हुई। तो हमने एक चर्चा की यूएसएसआर में शीत युद्ध की। तो शीत युद्ध जिसे कोल्ड वॉर भी कहते हैं, पहले इसके डेफिनेशन जान लेते हैं, फिर समझते हैं कि उसके अंतर्गत क्या घटनाएं हुई। तो देखिए, शीत युद्ध का मतलब होता है, इसे कूटनीतिक या परोक्ष युद्ध भी कहा जाता है। यह एक ऐसा युद्ध होता है जिसमें बम व गोली के स्थान पर बिना सैन्य कार्रवाई किए धमकियों, वैचारिक मतभेदों द्वारा एक दूसरे को नीचा दिखाने का प्रयास किया जाता है। इस प्रकार का अप्रत्यक्ष युद्ध द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात यूएसए व रूस के मध्य चला। कहने का तात्पर्य है कि शीत युद्ध में हम एक दूसरे को युद्ध करके कमज़ोर नहीं करते हैं, एक दूसरे को कूटनीतिक तरीके से अलग थलग करके, आर्थिक रूप से नुकसान पहुंचा के या फिर परेशान करके या उसको उसके विरोध में गोलबंदी करके उसे कमज़ोर कर देते हैं। उसमें युद्ध लड़ने की ज़रूरत नहीं होती है, तो उसी को शीत युद्ध कहते हैं। इस शीत युद्ध का, ये शीत युद्ध यूएसए और रशिया के मध्य चला, जिसके रूप में जो है विघटन हुआ। अब शीत युद्ध के कारण की बात करते हैं तो इसमें देखिए पहला दूसरा विश्व युद्ध हुआ। दूसरे विश्व युद्ध में क्या हुआ कि यूएसएसआर द्वारा यूरोप से अपनी सेना को वापस न लेना व यूरोपीय देशों पर साम्यवादी व्यवस्था के अधीन लाने का प्रयास करना। कहने का तात्पर्य यह है कि जो दूसरा विश्व युद्ध हुआ उसके समाप्ति के पश्चात जब अन्य देशों ने रूस पर दबाव डाला कि आप अपनी सेना वापस लीजिए, तो रूस अपनी सेना यूरोप से वापस नहीं ले, ले रहा था। कारण क्या था? क्योंकि वो अपनी साम्यवादी, रूस की जो व्यवस्था साम्यवादी है, वो साम्यवादी व्यवस्था का प्रसार करना चाहता था या अपना आधिपत्य यूरोप पे कायम करना चाहता था। अब यहाँ यूएसए का पक्ष क्या है? यूएसए जब देखा कि रूस जो है वो अपने आप को बहुत मजबूत कर रहा है, तो वो शक्ति संतुलन स्थापना हेतु यूरोपीय देशों को अपने पक्ष में करने लगा। जो यूरोप के देश जो रशिया के बगल है, उसने सोचा कि अगर उसको अपने पक्ष में मिला लें तो हम यूएसएसआर को ऐसे ही कमज़ोर कर सकते हैं, और इसी को ध्यान में रखते हुए उसने नाटो की स्थापना की, जिसके बारे में आगे हम चर्चा करेंगे। इसके साथ ही जो तीसरा बिंदु आप देख रहे हैं कि परमाणु हथियारों की होड़, प्रथम द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात आप ध्यान देंगे तो यूएसए ने उसके अंत में जापान पर परमाणु बम गिरा दिया था, मतलब उसे निर्माण कर लिया था। अब रशिया भी अगर इस तरह के हथियार नहीं बनाता तो वह कहीं ना कहीं यूएसए से उससे कमज़ोर होना पड़ता। इसी को ध्यान में रखते हुए रशिया ने भी जो है इस परमाणु हथियारों की होड़ में शामिल हो गया, जिसका परिणाम यह हुआ कि रशिया और यूएसए के बीच जो है एक तरह से विवाद उत्पन्न हो गया, जो कि शीत युद्ध के रूप में परिलक्षित होता है। अब दोस्तों इसी घटनाक्रम में हम बात करते हैं, हमने सोवियत संघ का विभाजन पढ़ा कि विभाजन किन परिस्थितियों में हुआ और उसके क्या-क्या क्षेत्र बगल उस उससे कट के अलग हुए। फिर हमने पढ़ा कि ये विभाजन शीत युद्ध का परिणाम था, तो शीत युद्ध का कारण क्या था। कहने का तात्पर्य यह है कि इन टॉपिक्स के माध्यम से हम रूस और अमेरिका में हुए विवाद को समझने का प्रयास कर रहे हैं कि इस विवाद की ऐतिहासिकता क्या थी या विवाद शुरू से कहाँ हुआ। अब हम नाटो के उदय की बात करते हैं। अब जहाँ तक नाटो की बात करते हैं दोस्तों, तो सबसे पहले हम समझते हैं कि नाटो कंट्रीज़ हैं क्या। तो नाटो एन ए टी ओ, जिसे जिसे नेटो भी कह सकते हैं, नाटो भी कह सकते हैं, फुल फॉर्म है नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन। अब आप ये एक वर्ल्ड का मैप देख रहे हैं, मैंने ये आपका भूमध्य रेखा है, इसके इधर उत्तरी गोलार्ध, इसके इधर दक्षिणी गोलार्ध। तो इस उत्तरी गोलार्ध में हम अगर बात करें तो ये आप देख रहे हैं ये अटलांटिक महासागर है। तो इस अटलांटिक, इस लाइन के इधर उत्तरी अटलांटिक और इधर दक्षिणी अटलांटिक, तो इस उत्तरी अटलांटिक महासागर उस इस के आसपास के देशों के मध्य जो सैन्य संगठन बना उसे नाम दिया गया नाटो। अब इसकी स्थापना देखिए उन्नीस सौ उनचास में हुई और इसकी स्थापना जो हुई थी वो यूएसए में हुई थी, वॉशिंगटन डीसी। और ये वॉशिंगटन डीसी जो है वो यूएसए की राजधानी भी है। डीसी मतलब डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। ये कोलंबिया जो शहर है, कोलंबिया शहर में है और उसका स्थान का नाम है वॉशिंगटन, जो कि अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे। परंतु इसका जो मुख्यालय है वो यहाँ पर बेल्जियम एक देश है जिसकी राजधानी ब्रुसेल्स है, वहाँ पर है और वर्तमान में इसके तीस देश हैं। अब ये नाटो की हमने बात कर ली, तो ये आपका पूरा नाटो कंट्रीज़ हैं। अब देख रहे हैं ना, ये नाटो कंट्रीज़ मतलब ये आपका यहाँ पर Spain, Portugal, France, Germany, Belgium, Netherland, ये सारे देश, क्रोएशिया, और इसके साथ ही यहाँ देखिए ये कुछ बाल्टिक देश जो मैंने पहले चर्चा की, देख रहे हैं, Latvia, Lithuania, Estonia, Poland, Romania, ये सभी जो है आएंगे आपके नाटो कंट्रीज़ में। अब नाटो कंट्रीज़ के बनाने का उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य ये है बाह्य आक्रमण की स्थिति में सदस्य देशों के मध्य साझा सुरक्षा की व्यवस्था बनाना, यूएसएसआर के प्रभाव को रोकना और यूरोप को सुरक्षा देना। कहने का तात्पर्य यह है कि जब Second World War के पश्चात रूस बहुत मजबूत हो गया तो यूरोपीय कंट्रीज़ को डर था कि रूस कहीं न कहीं उन पे अपना प्रसार करने की कोशिश ना कर सके। इसी को ध्यान में रखते हुए संयुक्त राज्य अमेरिका ने इन देशों और इन सब के साथ मिलके एक सामा एक साझा सुरक्षा संगठन बनाया, जिसका उद्देश्य ये था कि यदि कोई भी बाहरी देश कहीं से भी इन सदस्य देशों में से किसी पे एक आक्रमण करता है तो ऐसा माना जाएगा कि वो संपूर्ण देश पे आक्रमण कर रहा है। उस स्थिति में ये सभी देश जो है मिलकर उस पे आक्रमण करके अपनी सुरक्षा करेंगे। तो ये नाटो का पूरा कॉन्सेप्ट था जो कि मैंने आपको इसमें बता दिया कि नाटो का कॉन्सेप्ट क्या है। अब दोस्तों हम देखते हैं कि विवाद का मुख्य कारण क्या है, जो वर्तमान विवाद चल रहा है। तो वर्तमान जो विवाद चल रहा है ये नाटो के बारे में मैंने आपको बताया। अब जो आपका यूक्रेन है जो रूस से अलग हुआ है, यूक्रेन प्रयास कर रहा है नाटो कंट्रीज में शामिल होने का, ठीक है। अब रूस का जब विभाजन हुआ तो उस समय लिखित तौर पे तो नहीं लेकिन मौखिक तौर पे ये बात हुई कि नाटो अपने प्रसार को यूक्रेन या रूस से आसपास देशों के पास नहीं लाएगा, क्योंकि इस स्थिति में नाटो अपने मिसाइल्स, अपने सिस्टम को यहाँ पर यहाँ पर स्थापित करेगा, जिस कंडीशन में रूस की सामरिक सुरक्षा या रूस की सुरक्षा प्रभावित हो सकती है। परंतु पिछले वर्षों में, पिछले समय में यूक्रेन का प्रयास रहा कि हम नाटो कंट्रीज से मिलकर जो है उस पर आक्रमण करने, उस नाटो कंट्रीज से मिलकर उसमें शामिल हो जाएं। तो इसी कंडीशन में रूस ने इसका विरोध किया और रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण कर दिया। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि नाटो कंट्रीज़ में आपके एस्टोनी, एस्टोनिया, लटाविया, लिथुआनिया और उसके साथ ही आपके यहाँ जो कंट्रीज़ हैं पोलैंड और यहाँ पर आपका रोमानिया, यहाँ पर हंगरी, स्लोवाकिया, अगर आप पिछले मैप में याद होगा, ये सभी जो है नाटो में शामिल हैं। अब बेलारूस जो कि रूस का पक्षधर है, माल्डोव रूस का, रूस से अलग हुआ, ये उसमें शामिल नहीं हो सकता। यूक्रेन जो है वो शामिल होने का प्रयास कर रहा है। तो सारी जो घटनाक्रम युद्ध की है वो इसी से संबंधित है, तो इसी को लेकर विवाद है और इसी को लेकर युद्ध चल रहा है। तो अब दोस्तों हम जान लेते हैं कि इस युद्ध के जो पक्ष हैं उनके तर्क क्या हैं और उनके हित किस प्रकार प्रभावित होते हैं। अगर हम यूक्रेन की बात करें तो देखिए, यूक्रेन रूस से स्वयं को स्वतंत्र तो उन्नीस सौ इक्यानवे में करा लिया, परंतु अब वह उसके प्रभाव से भी फ्री होकर पश्चिमी देशों अर्थात यूरोप, यूएसए, कनाडा, इन सब के पक्ष में जाना चाहता है, तो जिसके लिए वह नाटो में सम्मिलित होने का इच्छुक है। अच्छा, इसी परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो 2014 में क्रीमिया पर रूस ने अधिकार भी कर लिया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं यूक्रेन जो है अपनी सुरक्षा को लेकर नाटो में सम्मिलित होना चाहता है और रूस से डरा हुआ है। अब रूस की बात करें तो रूस के विरोध स्वरूप ही नाटो का गठन हुआ। तो रूस इसलिए नाटो को किसी भी कंडीशन में मजबूत होने नहीं देगा। रूस कभी नहीं चाहेगा कि यूक्रेन जो है नाटो में सम्मिलित हो, क्योंकि उसकी सीमाएं फिर असुरक्षित हो जाएंगी, सीधे नाटो से टकराव होगा। दूसरी चीज़ आप देखिए, रूस द्वारा यूरोपीय देशों की कुल आवश्यकता का 30% प्राकृतिक गैस पूर्ति, ये पाइपलाइनें अधिकतर यूक्रेन व काला सागर से होकर जाती हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि रूस जो कि गैस के मामले में दुनिया में दूसरा स्थान या कह सकते हैं बहुत प्रमुख स्थान रखता है, यूरोप की जो भी ऊर्जा आवश्यकता होती है उसके लिए प्राकृतिक गैस का एक बटे तीन भाग वो रूस द्वारा ही सप्लाई होता है। ठीक है, तो इसलिए अगर, और ये सारी पाइपलाइन अगर इस मैप में आप देखने का प्रयास करें तो ये आप देख रहे हैं, ये जो ये आपका यूरोप है, ये सारी पाइपलाइन इसी यूक्रेन से होकर जाता है। तो इसलिए अगर यूक्रेन नाटो के अंडर आ जाएगा तो रूस की ये चीज़ प्रभावित होगी, तो रूस इसे भी सुरक्षित रखना चाहता है। तीसरा है, अपनी खोई प्रतिष्ठा को प्राप्त करना चाहता है। तो ये भी आपको इस पॉइंट से स्पष्ट हो गया। अब यूएसए की बात करें तो जो यूएसए, अमेरिका भी इसमें काफ़ी अहम रोल अदा कर रहा है। क्यों कर रहा है? वह रूस को नियंत्रित कर यूरोप पर अपना वर्चस्व बनाना चाहता है। अमेरिका चाहता है कि यदि यूक्रेन को अपने मिला लेंगे हम तो रूस को वैसे भी हम कंट्रोल कर लेंगे और वहाँ पर अशांति पैदा किए रहेंगे, तो इसमें उसका हित है। दूसरी चीज़, वह चाहता है कि जब आक्रमण की स्थिति में या जब विवाद होगा तो उस कंडीशन में यूरोप और रूस में विवाद होगा, तो यूरोप प्रतिबंध के कारण रूस से गैस की आपूर्ति नहीं कर पाएगा। तत्कालिक रूप से यूरोप में ऊर्जा संकट तो उत्पन्न होगा, परंतु यूएसए स्वयं ऊर्जा का या प्राकृतिक गैस का बहुत बड़ा भंडार उसके पास है, तो वह उसे बेचकर अपने लिए ऊर्जा का एक नया मार्केट खोज लेगा। तो कहीं ना कहीं यूएसए का इसमें फ़ायदा यह है कि वो रूस के व्यापार को हटाकर उसे अपने प्राकृतिक गैस के व्यापार में यूरोप के रूप में शिफ्ट करना चाहता है। तो ये यूएसए का आपका एक उसका एक एस्पेक्ट है। अब यहाँ पर इसके साथ यह भी देखिए, अफगानिस्तान संकट से उसकी छवि धूमिल हुई है, जिस तरह उसकी सेनाएं गई हैं असफलता प्राप्त कर, तो इसलिए यूएसए कहीं ना कहीं अपनी स्थिति को मजबूत करना चाहता है। अब यूरोपीय पक्ष की बात करें कि यूरोप के देश जो है उनको लेकर क्या चिंताएं हैं। यूरोपीय देश की चिंताएं यह है कि वैचारिक रूप से नाटो के साथ हैं, परंतु ऊर्जा आवश्यकता का तीस परसेंट रूस पर भारित है। युद्ध की स्थिति में या फिर जो युद्ध अभी चल रहा है उस कंडीशन में यदि व्यापार रोका जाता है तो कहीं ना कहीं यूरोप में गैस की आपूर्ति बाधित हो जाएगी और यूरोप में जो है आपका ऊर्जा संकट उत्पन्न हो जाएगा, जो कि किसी के लिए भी हितकर नहीं होगा। तो और अब हम बात करते हैं भारतीय पक्ष की। तो यदि भारतीय पक्ष की बात करें तो मैंने यहाँ भारत का पक्ष लिखा कि भारत का संबंध रूस से कैसा है, भारत का संबंध यूक्रेन से कैसा है और भारत का संबंध यूएसए से कैसा है। तो रूस की बात करें तो भारत वर्तमान में बहुत पहले से भी जो भी हथियार वो बाहर से आयात करता है उसका पचपन परसेंट वो रूस से आयात करता है। यहाँ पर जो मिसाइल है या फिर पनडुब्बी सबमरीन है या फिर जो परमाणु कार्यक्रम है उसमें रूस का काफ़ी योगदान है। इसके साथ ही भी हाल में Bharat S four hundred anti ballistic missile भी वहाँ से ला रहा है। एंटी बैलिस्टिक का मतलब ये होता है कि जब कोई किसी देश का मिसाइल हमला करेगा तो यहाँ का मिसाइल उसे डिफ्यूज़ कर सके। इसके साथ ही भारत पाक विवाद में रूस सदैव भारत का साथ दिया है। इसके साथ ही आपने युद्ध का समय सोचा होगा, सुना होगा कि जब अमेरिका ने पाकिस्तान का पक्ष लिया तो रूस ने अपने जहाजी बेड़े को भारत के पक्ष में भेज दिया था। तो इन सबसे ये स्पष्ट हो जाता है कि रूस भारत का एक भरोसेमंद और समय के साथ परखा हुआ दोस्त है। अब यूक्रेन की बात करें तो यूक्रेन से भारत के भी अच्छे संबंध है। जब उन्नीस सौ इक्यानवे में Cold War Cold War के बाद यूक्रेन अलग हुआ तो उसने अपना पहला एशिया में दूतावास 1993 में जो खोला था वह भारत में ही खोला था। और इसके साथ ही अगर आप इस मैप में देखें, इस मैप में, तो ये यूक्रेन जो है इस पूरे क्षेत्र में जो जाने का जो एयर स्पेस है वो यूक्रेन से है। तो एशिया यूरोप के मध्य जो एयर स्पेस है वो यूक्रेन इसमें मुख्य रोल अदा करता है। इसलिए भारत के लिए यूक्रेन भी उतना ही लाभकारी है। अब यूएसए की बात करें तो पिछले वर्षों में भारत के यूएसए से बहुत अच्छे संबंध हुए हैं, चाहे न्यूक्लियर डील की बात हो या फिर चाहे क्वाड की बात हो, जो कि आपने जापान, भारत, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया ये सब मिल के क्वाड में एक साथ सम्मिलित हैं। इसके साथ ही एफडीआई में भी रूस यूएसए का काफ़ी योगदान है। तो कहने का तात्पर्य है कि यूएसए से पिछले वर्षों में संबंध काफ़ी मजबूत हुए हैं। तो यदि रूस से प्रॉब्लम करता है भारत तो रूस, चीन व पाकिस्तान नज़दीक आ जाएंगे, जो भारत के लिए किसी भी कंडीशन में हितकर नहीं होगा। और अगर इन दोनों इन दोनों कंट्रीज से उसके संबंध खराब होते हैं तो निश्चित रूप से पश्चिमी देशों से उसके संबंध खराब हो जाएंगे, जो कि बिल्कुल भी किसी तरीके से भारत के हित में नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि इस पूरे घटनाक्रम को मैंने आपको स्पष्ट रूप से बता दिया कि इस घटनाक्रम में क्या-क्या चीज़ें कैसे कैसे क्या हैं, क्या चीज़ें घटित हुई, इनकी ऐतिहासिकता क्या है, नाटो का क्या रोल है, नाटो को लेकर विवाद क्या है, अब यूएसए, रशिया और यूक्रेन में क्या विवाद है, तो ये सारी चीज़ें मैं बता दिया। और वर्तमान में युद्ध चल रहा है जिसमें कि रूस ने इन क्षेत्रों से, बेलारूस के इन क्षेत्रों से हमला किया और यहाँ के इस क्षेत्र से हमला किया, और उसने कीव में हमला जारी है, खार्किव, ओडिशा, इन सब क्षेत्रों पर उसने हमला किया है। तो ये पूरा आपका इस टॉपिक को लेकर कॉन्सेप्ट था। तो आई होप कि अगर आप इस वीडियो को एक दो बार अच्छे से देखेंगे तो निश्चित रूप से इस पूरे प्रकरण के बारे में आपकी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। अब परीक्षा की बात करें तो प्री परीक्षा में आप ध्यान दीजिएगा कि ये जो सारे देश हैं इनकी राजधानियों का मिलान करने के लिए आ सकता है, साथ में कीव, खार्किव, ओडेसा, इन सब की बातें कर सकता है। काला सागर के आसपास कौन से देश लगते हैं ये पूछ सकता है। एजोव सागर, काला सागर के बीच में या ब्लैक सी के बीच में कौन सी जल संधि, इसके बारे में पूछ सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिन्हें आप बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हैं। तो इस विषय में आपके कॉन्सेप्ट पूरी तरह से स्पष्ट हो जाएंगे।